फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे British poet W H Auden की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है The Unknown Citizen. इसे उन्होंने 1939 में लिखा था। बहुत ही फेमस पोएम है इनकी और सबसे ज़्यादा फेमस है ये अपने सटायर के लिए। ये पोएम एक सटायरिकल एलिजी है, यानी इसमें थोड़ा व्यंग भी है और ये एक आदमी के डेथ पर लिखी गई है। एलिजी ऐसी पोएम्स को कहा जाता है जो किसी की डेथ पर लिखी जाती हैं, लेकिन इस पोएम में थोड़ा व्यंग है और ये व्यंग किस पे है तो गवर्नमेंट के ऊपर। जो पोएट हैं वो बता रहे हैं कि कैसे एक आदमी की डेथ हुई है और उस आदमी ने एक बहुत ही अच्छी लाइफ जी, जैसी लाइफ उस एक नॉर्मल आदमी को जीनी चाहिए, लेकिन ऐसा किसके अकॉर्डिंग तो गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग। गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग उस आदमी की लाइफ परफेक्ट थी, लेकिन अगर हम इसे नोटिस करें जो नॉर्मल पीपल हैं तो उन्हें ये बड़ा अजीब लगेगा। तो इसलिए ये पोएम जो है बहुत ज़्यादा सटायरिकल है। साथ ही फ्रेंड्स, अगर बात करें इस पोएम की थीम की तो वो है ऑपरेशन और सर्विलेंस। ऑपरेशन यानी किसी को किस तरह से किसी के ऊपर दबाव बनाना, उसे फोर्स करना, और सर्वेलेंस यानी किस तरह गवर्नमेंट हर एक आदमी पर नज़र रखती है और किस तरह वो उन्हें परेशान कर रही है, फोर्स कर रही है कि वो उनके हिसाब से अपनी ज़िंदगी जिए। तो फ्रेंड्स चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स, W. H. Auden जो थे वो एक एंग्लो अमेरिकन पोएट थे। उनका जन्म हुआ था ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी 1907 में और उनकी डेथ हुई थी 29 सितंबर 1973 में। साथ ही उनकी वर्क्स जो थी उनमें पॉलिटिक्स, मॉरल्स, लव, रिलीजन इस तरह के टॉपिक्स को डिस्कस किया जाता था। उनकी फेमस वर्क्स में consider, in memory of W B Yeats, the unknown citizen, who's who, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स अब आगे बढ़ते हैं और इस पोएम को पढ़कर समझने की कोशिश करते हैं। To J S zero seven M three seven eight this marble monument is erected by the state. यानी यहाँ पर बताया जा रहा है कि एक मार्बल मॉन्यूमेंट बनाया गया है इस एक आदमी की डेथ के बाद उसके लिए, और वो मॉन्यूमेंट का नाम क्या है ये यहाँ पर लिखा हुआ है। अब पोएम स्टार्ट होती है और पोएट कहते हैं, he was found by the bureau of statistics to be one against whom there was no official complaint. यानी जो ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स होती है, जो ध्यान रखती है हर एक आदमी का पर कि किस तरह उसके ऊपर कुछ पुलिस कंप्लेन है, कोई एफआईआर दर्ज हुई है, वो उसके डेथ के बाद बता रही है कि उसके लिए खिलाफ कोई ऑफिशियल कंप्लेन कभी नहीं हुई, पूरी लाइफ में कभी उसके खिलाफ कोई कंप्लेन नहीं हुई, ना पुलिस में ना उसकी ऑफिसेज में, कुछ भी नहीं।
And all the reports on his conduct agree, और जितने भी रिपोर्ट्स आए हैं उसके कंडक्ट पर, उसके बिहेवियर पर, वो यही बात बताते हैं that in the modern sense of an old fashion word he was a saint. यानी अगर हम एक मॉडर्न तरीका यूज़ करें, एक ओल्ड फैशन वर्ड का, पुराने ज़माने के वर्ड का, तो वो एक सेंट था। फ्रेंड्स, पहले के ज़माने में सेंट का मतलब ऋषि मुनि होता था। आजकल अगर हम कहें कि तुम एक सेंट हो तो इसका मतलब है कि तुम बहुत अच्छे हो, तुम में कोई बुराई नहीं है। तो वही कहा जा रहा है यहाँ पे कि वो जो आदमी मरा वो बिल्कुल एक सेंट की तरह था, उसमें कोई बुराई नहीं थी। For in everything he did he served the greater community. क्योंकि जो कुछ भी उसने किया वो हमेशा अपने समाज के लिए, जो ग्रेटर कम्युनिटी है, समाज है, उसकी भलाई के लिए किया। उसके कभी भी कोई काम जो थे वो गलत नहीं थे, हमेशा दूसरों का भला करते थे। Except for the war till the day he retired he worked in a factory and never got fired. यानी जब वर्ल्ड वॉर शुरू हुआ था सिर्फ उन दिनों में ही उसने छुट्टी ली थी, वरना जब तक उसकी रिटायरमेंट नहीं हुई उसने लगातार एक फैक्ट्री में काम किया और कभी उसे फायर नहीं किया गया, निकाला नहीं गया उसके वर्क से। यानी अपने काम में वो बहुत अच्छा था और लगातार उसने अपना काम किया। But satisfied his employers Fudge Motors Incorporation. यानी वो कहाँ काम करता था? फज मोटर्स इनकॉर्पोरेशन नाम की एक फैक्ट्री में काम करता था और जिन लोगों ने उसे काम पे रखा था, जो उसके एम्प्लॉयर्स थे, वो उससे बहुत खुश थे। Yet he wasn't a scab or odd in his views. यानी कि इतना कुछ होने के बाद भी ना ही उसके जो सोच थी वो अलग थी, ना ही उसकी बातें हमें अजीब लगती थी, सब कुछ सही था उसके बारे में। For his union reports that he paid his dues, our report on his union shows it was sound. यानी वो हम क्यों कह रहे हैं कि उसकी सोच सही थी, क्योंकि जो भी टैक्सेस उसे प-, भरने होते थे या जो भी लोन्स उसने लिए थे वो सभी के पैसे दिया करता था और इस बात का भी रिकॉर्ड है गवर्नमेंट के पास। यानी गवर्नमेंट का क्या के पास कितनी रिकॉर्ड्स हैं, तो वो कहाँ काम करता था इसका रिपो-, रिकॉर्ड है, जो ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स है उसके पास रिकॉर्ड है कि वो आदमी का मॉरल कैसा था, और यहाँ ये यूनियन रिपोर्ट है कि वो पैसे दिया करता था या नहीं दिया करता था। And our social psychology workers found that he was popular with his mates and liked a drink. अब आगे कहते हैं कि जो हमारे सोशल साइकोलॉजी वर्कर्स हैं, जो किसी आदमी की सोशल लाइफ पर ध्यान देते हैं, वो बताते हैं कि वो अपने दोस्तों के बीच बहुत पॉपुलर था और उनके साथ बैठकर एक ड्रिंक पीना पसंद करता था। यानी एक आदमी की सोशल लाइफ कैसी है ये भी गवर्नमेंट जो है वो जानती थी।
The press are convinced that he bought a paper every day. और जो प्रेस है वो कन्विंस्ड है, उसे पता है कि ये जो आदमी था वो हर रोज़ एक न्यूज़पेपर ख़रीदा करता था। And that his reactions to advertisements were normal in every way. और जब वो उन पेपर में एडवर्टाइजमेंट्स को देखता था तो बिल्कुल नॉर्मल तरीके से उसका रिएक्शन होता था, यानी पेपर में जो एड्स आते हैं बहुत नॉर्मली उन्हें देखकर वो रिएक्ट करता था। Policies taken out in his name prove that he was fully insured. और उसके नाम पर जितनी पॉलिसीज़ थी उनसे पता चलता है कि उसने हर तरह का इंश्योरेंस करवाया था, चाहे वो हाउस इंश्योरेंस हो या उसका हेल्थ इंश्योरेंस, कार इंश्योरेंस, सब उसने करवा रखा था। And his health card shows that he was once in a hospital but left it cured. और उसका जो हेल्थ कार्ड है जो कि हॉस्पिटल और मेडिकल फैसिलिटीज़ में यूज़ होता है, उसे देखकर ये पता चला कि वो एक बार हॉस्पिटल गया था, लेकिन जब उसने हॉस्पिटल छोड़ा तो वो पूरी तरह से फिट था, उसे कोई परेशानी नहीं थी। Both producers research and high grade living declare. अब दो यहाँ पर गवर्नमेंट फैसिलिटीज़ का नाम आया, प्रोड्यूसर्स रिसर्च और हाई ग्रेड लिविंग। ये दोनों कहते हैं कि he was fully sensible to the advantages of the instalment plan, कि वो जो आदमी था उसे इंस्टॉलमेंट प्लान को कैसे यूज़ करना है, कैसे उससे चीज़ें खरीदनी हैं, इसकी पूरी जानकारी थी। And he had everything necessary to the modern man. और उसके पास हर वो चीज़ थी जो एक मॉडर्न मैन के लिए ज़रूरी होती है। A phonograph, a radio, a car and a frigidaire. क्या क्या चीज़ें? तो एक फोनोग्राफ थी, एक रेडियो थी, एक कार थी और एक फ्रिज थी। ये सारी चीज़ें उसके पास थी। Our researchers into public opinion are content. आगे एक और गवर्नमेंट फैसिलिटी की नाम आती है कि जो पब्लिक ओपिनियन फैसिलिटी है गवर्नमेंट की, उसमें जो रिसर्चर्स हैं वो कंटेंट हैं इस बात से that he held the proper opinions for the time of the year. यानी पूरे साल के समय उसके जो ओपिनियंस थे, जो उसकी सोच और विचार थे, वो बिल्कुल सही थे, देश के हित के लिए थे। When there was peace, he was for peace. When there was war, he went. यानी कि जब देश में शांति का माहौल था तो उसने शांति बनाए रखी, और जब देश में वॉर का माहौल था, वर्ल्ड वॉर शुरू हुई, तो उसने उसमें हिस्सा भी लिया। He was married and added five children to the population. आगे बताते हैं उसकी पर्सनल लाइफ के बारे में कि उसकी शादी भी हुई थी और उसके पांच बच्चे भी थे। Which our eugenist says was the right number for a parent of his generation. और जो हमारा यूजीनिस्ट है, जो इस पॉपुलेशन कंट्रोल पर ध्यान रखता है, वो कहता है कि पांच बच्चे जो हैं वो बिल्कुल सही नंबर ऑफ चिल्ड्रन हैं उसके ज़माने के एक पेरेंट के लिए। यानी बच्चे कितने होने चाहिए ये भी सरकार तय करके रखी है।
And our teachers report that he never interfered with their education. और हमारा जो टीचर है, जो हमारे टीचर स्कूल में पढ़ाते हैं, वो बताते हैं कि उसने कभी भी बच्चों के एजुकेशन में इंटरफेयर नहीं किया। टीचर से कभी आकर कहा नहीं कि मेरे बच्चों को ऐसे ट्रीट करिए। लेकिन अब एक क्वेश्चन उठता है, was he free, was he happy? The question is absurd. यानी ये गवर्नमेंट से पूछा जा रहा है कि क्या वो फ्री था, वो खुश था अपनी लाइफ में? तो गवर्नमेंट को लगता है कि ये क्वेश्चन तो बड़ा अजीब है। Had anything been wrong we should certainly have heard. क्योंकि अगर कुछ गलत हुआ होता तो हमें ज़रूर ही पता चलता। इतना ध्यान हमने लगा के रखा है हर एक आदमी की हर एक तरह की लाइफ पे, चाहे वो सोशल लाइफ हो, बच्चों की ज़िंदगी हो, उसके मेडिकल प्लान्स, कार प्लान्स, सब हमें पता है। तो अगर कोई प्रॉब्लम हुई होती तो हमें ज़रूर पता चलता। और यहीं पर फ्रेंड्स ये पोएम ख़त्म होती है। पोएम सिंपली यही बताती है कि किस तरह गवर्नमेंट एक कॉमन मैन की पूरी लाइफ के बारे में सारी डिटेल्स रखती है। और बहुत हद तक ये बात डरावनी भी है कि कितना ज़्यादा गवर्नमेंट हमारे बारे में जानती है। तो फ्रेंड्स ये थी W. H. Auden की पोएम The Unknown Citizen. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करें।